दोस्तों, इस फोन पर मैं मैसेज करता हूं whatsapp पर, तो आप देखेंगे मैसेज पर डबल टिक लग रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। फिर से यहां पर मैं एक मैसेज करता हूं तो आप देखेंगे यहां पर मैसेज पर डबल टिक लग रहा है, जबकि ये बंदा यूट्यूब पर वीडियो देख रहा है। अब दोस्तों इस मोबाइल में मैं एक सेटिंग को चेंज करूंगा, इसके बाद दोस्तों मैं मैसेज करूंगा इस बंदे को तो मैसेज पर सिर्फ single tick लगेगा, डबल टिक नहीं लगेगा। तो फटाफट से मैं सेटिंग चेंज कर देता हूं। सेटिंग को दोस्तों मैंने चेंज कर लिया है। अब यहां पर मैं आपको मैसेज करके दिखाता हूं तो आप देखेंगे मैसेज पर सिर्फ single tick लग रहा है, डबल टिक नहीं लग रहा है। जबकि यहां पर आप देख सकते हैं यूट्यूब पर वीडियो चालू है, डिसलाइक लाइक सब कुछ यहां पर हो रहा है। यहां पर इस फोन में इंटरनेट ऑन है और इस बंदे को मैं whatsapp पर अगर मैसेज कर रहा हूं तो आप देखेंगे यहां पर सिर्फ single tick लग रहा है, डबल टिक नहीं लग रहा है। तो इस तरह से आप भी अपने whatsapp में single tick सेटिंग को ऑन कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। Single tick सेटिंग ऑन करने के लिए आपको whatsapp पर एक सेकंड के लिए दबाना है। यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप इन्फो, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहां पर दोस्तों whatsapp की कई सारी सेटिंग्स आ जाएगी। आपको यहां पर डेटा यूजेस वाली सेटिंग को ओपन करना है। अब यहां पर आपको दो सेटिंग मिलेगी, disable mobile data, disable wifi. अब आपको देख लेना है आप कौन सा इंटरनेट यूज कर रहे हैं, मोबाइल डेटा या वाईफाई। यहां पर आपको सेटिंग को ऑन कर लेना है, बैक आ जाना है। ठीक है, अब दोस्तों इतना काम आपको कर लेना है। इसके बाद आप ऑनलाइन पढ़ाई कीजिए, ऑनलाइन मूवी देखिए, आप इंटरनेट ऑन रखकर अपने मोबाइल में कुछ भी कीजिए, लेकिन whatsapp पर अगर आपको कोई मैसेज करेगा तो दोस्तों आपके मैसेज पर सिर्फ single tick लगेगा, डबल टिक नहीं लगेगा। जी हां दोस्तों, यानी कि जो भी बंदा आपको मैसेज करेगा उसके मैसेज पर सिर्फ single tick लगेगा, डबल टिक नहीं लगेगा। आप देख सकते हैं इस फोन में इंटरनेट ऑन है, यूट्यूब पर वीडियो को मैं प्ले करता हूं, यहां पर कोई दूसरा वीडियो प्ले कर लेते हैं। ये वीडियो यहां पर प्ले हो चुका है। ठीक है, अब मैं यहां पर इस बंदे को मैसेज करता हूं तो आप देखेंगे मैसेज पर सिर्फ single tick लग रहा है, डबल टिक नहीं लग रहा है। अब मान लीजिए आपका काम हो चुका है, अब आप whatsapp पर ऑनलाइन आना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, वापस से whatsapp पर एक सेकंड के लिए दबाना है। सॉरी, यहां पर आपको whatsapp पर एक सेकंड के लिए दबाना है, ऐप इन्फो वाली सेटिंग में वापस से आ जाना है, डेटा यूजेस में आना है, जो सेटिंग हमने ऑन की थी उसे ऑफ कर देना है। ये दोनों ही सेटिंग ऑफ करने के बाद दोस्तों अब अगर आपको कोई भी whatsapp पर मैसेज करेगा या कॉल करेगा तो कॉल भी आएगा और मैसेज पर डबल टिक भी लगेगा और जितने भी लोगों ने आपको मैसेज किए होंगे सारे के सारे मैसेज आपको मिल जाएंगे, सारे के सारे मैसेज आप पढ़ सकते हैं। अगर आपको किसी ने कॉल किया होगा तो आपको मिस कॉल भी यहां पर दिखाई देगा। अब दोस्तों बात करते हैं अगर ये सेटिंग आपके फोन में नहीं है तो आपको क्या करना है। तो दोस्तों आपको फिर एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ऐप को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको नीचे में यहां पर सेटिंग को ऑन करना है। ठीक है, जो भी परमिशन मांगेगा आपको परमिशन को अलाउ करना है और whatsapp के सामने आपको यहां पर इंटरनेट का आइकॉन मिलेगा, उस पर आपको एक बार टैप करना है। इस तरह से क्रॉस का साइन आ जाएगा। इसके बाद आपके whatsapp पर इंटरनेट ब्लॉक हो जाएगा और कोई भी बंदा आपको whatsapp पर मैसेज करेगा तो उसके whatsapp पर सिर्फ single tick लगेगा, डबल टिक नहीं लगेगा। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को शेयर कर दो और चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो।